हाई फ्रेंड्स अगर आप हमारे वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारा चानल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं भले ही 2017 विधानसभा चुनाव में जन्ता ने राहुल अखिलेश की जोड़ी को नकार दिया हो लेकिन माया अखिलेश की जोड़ी हिट हो गई है एक साल बाद हुए दो लोग सभा उपचुनावों में प्रदेश वासियों ने अखिलेश के काम पर दो बारा मुहर लगा दी है सुबे के मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री को जन्ता ने गोरकपुर फूलपुर से हरा कर अखिलेश यादव का साथ दिया है दोनों उपचुनावों में सपा ने एतिहासिक जीत दर्ज की बड़े अंतर से हुई जीत के कई माइने निकाले जा रहे हैं एक तर्फ प्रदेश की जन्ता ने योगी सरकार के कामकाजव दूसरी तरफ मुदी सरकार के सौतेले व्यवहार को करारा जवाब दे दिया है चार साल में मूदी सरकार अपने वादे को पूरा नहीं कर सकी वहीं एक साल में योगी सरकार ने जनता के भरोसे को नहीं जीत पाया जिस वजह से जनता ने प्रदेश में दोनों को नकार दिया सपा बसपा के गटबंधन को जीता कर एक नया संदेश भी दे दिया आपको बता दे की गोरकपुर में करीब 20,000 वफूलपुर में 60,000 वोटों से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी विजयी हुए है नहीं प्रत्याशी प्रत्याशी विजयी हुए है